प्रविश्य मसी के नाम में सभी को प्यारवर रजे मसी की प्रवाब सबको बहुत आद क्याशिस से आमेन हाललुया प्रकाशी द्वाक की की हमारी अध्यान में हम लोग आगे बढ़ेंगे Revelation chapter 20 में हमारी ध्यान चल रही है प्रकाशी द्वाक की उसके 20 वी अध्याय की अध्यान में हम लोग है उसके पहला वचन से परते हैं प्रकाशी द्वाक के 20 वी अध्याय का पहला वचन से फिर मैंने एको स्वर्व दूद को स्वर्व से उतरते देखा जिसके हाथ में अताकुंड की कुझी और एक बड़ी जंजिर थी और उसने उस अजगर अर्थात पुराने सांप को जो इबलीस और शैतान है पकड़ के हजार वश्च के लिए बांद दिया और उसे अताकुंड में डाल कर बंद कर दिया और उस पर मुहर कर दी कि वो हजार वश्च के पूरे होने तक जाती जाती के लोगों को फिरना भरमाए इसके बाद अवश्च है इसके बाद अवश्च है कि थोड़ी देर के लिए फिर खोला जाए फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैठ गए और उनको न्याय करने का दिखार दिया गया और उनकी आत्माओं को भी देखा जिनके सर इश्च की गवाई देने और परमेश्वर के वचन के कारण काटे गए थे और जिनोंने ना उस पश्च की और ना उसकी मुरत की और ना उसकी मुरत की पूजा की और ना उसकी च्छांप अपने माथे पर या हातों पर ली थी वे जीवित होकर मसीख के साथ हजार वश तक राज़ करते रहे और जब तक ये हजार वश पूरे ना हुए तब तक सेश मरे हुए ना जीवटे ये तो पहला पुन्रधान है दान्य और पवित्रवा है जो इस पहले पुन्रधान का भागी है ऐसम पर दूसरों की मृत्य का कुछ भी अधिकार नहीं पर वे परमेश्वर के परमेश्वर और मसीख के याज़क होंगे और उसके साथ अब हजार वर्ष तक राज़ करेंगे और जब हजार वर्ष पूरे हो चुकेंगे तो शैतान कैद से छोड़ दिया जाएगा और उन जादियों को जो पृत्वी के चारों और होंगी अर्थात गोग और मागोग को जिनकी गिंती समुद्र की बालू के बराबर होगी भरमा कर लडाई के लिए इकट्टे करने को निकलेगा और वे सारी पृत्वी पर फैल जाएगी और पृत्वी और पवित्व लोगों की चावनी और प्रियर नगर को घेर लेगी और आग स्वर्ग से उतर कर उन्हें भस्म करेगी और उनका भरमानी वाला शैतान आग और गंदक की उस जील में जिसमें वो पश्यू और जूटा बवशिद वप्ता भी होगा डाल दिया जाएगा अवे राग दिन युगानिक पीडा में तड़पते रहेंगे फिर मैंने एक बड़ा श्वेत सिहासन और उसको जो उस पर बैटा हुआ है देखा जिसके सामने से प्रत्वी और आकाश भाग गये और उनके लिए जगा ना मिली फिर मैंने छोटे बड़े सब मरे हुऊं को सिहासन के सामने खड़े हुए देखा अब पुस्तके खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई अर्थात जीवन की पुस्तक और जैसे उन पुस्तकों में लिखा हुआ था उनके कावों के अनुसार मरे हुऊं का न्याय किया गया और समुद्र ने उन मरे होंग को जो उसमें थे दे दिया अमरित्यों अधुलोग ने उन मरे होंग को जो उनमें थे दे दिया और उनमें से हर एक कावंग के अनुसार उनका न्याय किया गया अमरित्यों अधुलोग भी आग की जिल में डाले गये यह आग की जिल तो दूसरी मृत्यू है और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तग में लिखा हुआ ना मिला वो आग की जिल में डाला गया हमने पिछले बागों में देखा था पुराना साथ, लाल अजगर, इबलीस, शैतान या बेल जुबूब यह सब नाम शैतान का है, यह सब नाम शैतान के है और यह शैतान कब बना है, शैतान को परमेश्वन नहीं बनाया पर अंतों शैतान बन गया है परमेश्वन ने क्या बनाय तो उसे हमने यह श्या नभी की किताब चौदवी अध्याय से और यहेज किल नभी की ग्रांदा 28 वध्याय से कौर करके देखा है परमेश्वर ने जो उन्हें बना देग खिरूब की उपमे बनाया था करूब वो होते हैं जो परमेश्वर के पास सबसे महत्वपोर्ण स्थानों को प्राप्त किया वे स्वर्गदूत होते हैं परमेश्वर के स्वर्गदूतों में से एक स्वर्गदूत की तरह परमेश्वर ने इन्हें बनाया था इस करूब को बनाया था लेकिन ये करूब अपने ही आप में अहंकारी होकर अपने ही आप में घमंडी होकर अपने ही आप में पाप का उत्पादन करके वो अपने ही आप में पूरी तरह से खराब होकर अपने ही साथ कहीं सारे लोगों को भी खराब करके परमेश्वर की विरोध में चल पड़ा क्योंकि परमेश्वर की विरोध में चल पड़ा और क्योंकि वो दोसरों को खराब करने पर था परमेश्वर ने उसे वहां से नीचे जमीन पर डाल दिया जमीन पर डालने के बाद जमीन पर उसको जगा दी गई थी एक बात गौर करके देखें कभी कभी आपको सवाल इस तरह से आता होगा परमेश्वर ने फिर इतना बिगड़ा हुआ करूब को जमीन के उपर क्यों फेक दिया जहां पर मनिश को बनाना था जहां मनिश को बनाना तो वहां पर परमेश्वर ने इससे क्यों रखा है इसे कहीं और डाल देना था जैसा है अताकुंड में हम लोग यहाँ पर दीख रहे हैं अताकुंड में जाने के लिए इसे 66 ग्रंदों से होकर जाना बढ़ा है यह जो शेयतान है जो इबलिस है जो बिगड़ चुका है जो करूप था उसे अताकुंड में पहुंचना है तो उसे 66 ग्रंदों से होकर जाना है उदारन के लिए सोचते हैं जब अपने टीनेज अवस्ता में या मैं या कोई और भी बिगड़ गये हो तो उसी दिन अगर हमें भी लिखालकार अताकुंड में डाल दिये होते घर से बाहर फेक दिये होते या फिर जेल में डाल दिये होते कुछ कर दिये होते इतनी यात्रा तो नहीं होती और इसी यात्रा के दोरान इतने परिवर्तों रद नहीं होते और ये परिवर्तों के गवाईयां भी नहीं सुनाई पड़ते थे परमेश्वन ने हर एक विक्ति के लिए हर एक वस्तू के लिए समय को तै किया है समय को दै किया है एक और विशे की और आपकी ध्यान को मैं लेकर जाना चाहता हूँ जब मनुष्य ने पाप किया था पाप करूने के बाद परमिश्वन ने कहा तेरे कारण से ये धर्ती अभी कांटे और जंगली जान देने लगी है ये धर्ती के कुछ नियम बदल चेकी है इससे पहले पृत्वी इस प्रकार से नहीं थी पर अंतु ये कुछ जगाओं पर जब जाते हैं भयान जगा है घोर क्या कहते हैं वो विपत्यों से बराव या दुरगटनाओं से बरावज जगा है हम धर्ती के पर चलते हैं तो हमें संबल संबल कर चलना बढ़ता है कभी समतल भूमी पर भी चलते हैं तो संबल कर चलना बढ़ता है कुछ जगाओं पर हम लोग क्या कहते हैं आत्मविश्वास के साथ में भरोस्य के साथ में चल पढ़ते हैं लेकिन कुछ जगह ऐसे हैं, जहां पर हम लोग कदम भी नहीं रख सकते हैं, कुछ जगह ऐसे हैं, जहां पर इंसान पहुंच नहीं सकता है, ऐसा भाइकर जगह हैं, पर मेंश्वने तो ऐसा नहीं बनाया तो उने, लेकिन धर्ती बहुत बदल गई है किसके कारण बदल गई है मनश के कारण बदल गई है मनश किसके कारण बदल गई क्या कहता है मनश कहता है कि मैं तो सर्ब के कारण बदल गया हूँ अब एक एक जने के कहता है लेकिन जो भी हो इस धर्थी के उपर एक नियम बदल चुकी है परमिश्वन अगर धर्थी को उसी दिन खत्म कर दिया होता इतने हजार वर्षों की 66 ग्रंदों से फिर से धर्थी नहीं गुजरती इतने ग्रंदर हम लोग इन सभी को गौर करते हैं बहुत महत्वपोनी आत रहे हैं जब परमिश्वत जानते थे कि शेतान जो है वह भर्माता है खराब करता है बिगाड़ता है तो आदम और हवा को उसी बगीचे के अंदर क्यों बनाया जिस बगीचे में इसकी जगा पहले ही से बनी हुई थी आदम हवा को बनाने के बाद में नहीं है वो तो पहले इसी आज चुका है फिर से एक बार आप लोग एश्या नभी की किताब 14 वध्याए और इसके साथ मैं एसकेल का ग्रंद 28 वध्याए को पढ़कर देखिए दर्ती को बनाने से पहले उस करूप को बनाये गया था और उस करूप को बनाने के बाद में परमेश्वर ने उसकी रचना में बड़ी सम्मान के साथ में स्वागत किया था परमेश्वर उसे भी देखकर बहुत खुश हुए थे हम देखते हैं, पहला दिन हो गया, उजयाल आ गया, दूसरा दिन हो गया, हम यह आ गया, तिसरा दिन, चौतर दिन, पांचवर दिन, अच्छा, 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 परमेश्वर खुश हो गया है, अपने इस धर्धरती को देखर, अपने इस रिस्टी को देखकर, उस करू रूप को भी देखकर परमेश्वर खुश हो चिके हैं मनिश्य को भी देखने के बाद परमेश्वर बहुत ही खुश हो चिके हैं इसलिए कहता है बहुत अच्छा है परमेश्वर की स्विस्टी में हर एक चीज को हर एक रचना तो देखने के बाद परमेश्वर अपनी हस्त क अलाओं से प्रसंद हुए है, परमेश्वर उससे संतुस्ट हुए है, परमेश्वर उससे आनद दिर खुश हुए है, वो परमेश्वर जिनों ने इन सभी को बनाया था, उस परमेश्वर ने हर एक चीज़ के लिए एक समय और एक सीमा भी रखा है, और इसकी सीमा क्या है हम तुम देखते हैं इसकी समय भी क्या देखेंगे हम लोग। परमेश्वर के ही पास जितनी ज्यान है उतनी ही ज्यान इसके पास भी है। जिस तरह से हमारी रहस्य की बातों को परमेश्वर जानते हैं, हमारी रहस्य की बातों को यह करूब भी जानता है। अगर आप चाहें तो कल सुबा का डेली डोस में कुछ और वातों को सुन लिज़े आपको मालम पढ़ेगा कैसे विचार मनुष्य को ढून-ढून कराती है कैसे कोई विचार या विचार धारा है या कोई आलोच ना मनुष्य की खोज में निकलती है मनुष्य इसकी खोज में नहीं जाता है मनुष्य की खोज में कोई बाते निकलती है इन बातों को गौर करना है नेति वचल से जो अमारी ये एक से श्रिंकला चल रही है डेली डोस में उसमें आप लोग सुनिये लगा करो ऐसे कोई विचार इससे छिपावा नहीं है ऐसी कोई बात इससे छिपावा नहीं है ये सब कुछ जानता है और ऐसी कोई जगा नहीं है मैं चले कहा रहा हूँ इसकी सीमा भी जो तहकी गई है इसकी कोई सीमा नहीं है कोई जगा नहीं है वो कहीं पर भी जा सकता है उससे बना दे समय पर मेश्वर ने उसके लिए जो समय तहे किया था उसके लिए जो सीमा तहे किया था उन सबों के साथ में उससे कहीं पर भी जाने के लिए एक अनुमति दी गई है उसको रोक नहीं है इसलिए मैंने कल भी कहा था इससे पहली भी कहा है आज भी कह रहा हो उसे आज भी सुर्ग जाने का अधिकार है सुर्ग में विरोधी का भूमी का निभाने वाला केवल वही है विरोधी का भूमी का निभाने वाला मनशी के उपर आरोप को लगाने वाला मनिश के खिलाब में शिकायतों को करने वाला केवल वही है उससे कहीं पर भी जाने का मौका है कब तक मौका है जब तक संत लोग एक हजार वर्षों के लिए धर्ती के पर नहीं आएंगे एक हजार वर्षों के लिए जब संत लोग धर्ती के उपर आएंगे संतों को लेकर अनका प्रभु परमिश्वर धर्ती के पर आएंगे उस समय वो यहां नहीं रहेगा जहां संत लोग रहते हैं वहां पर उनी रह पाएगा थैंक यू लॉड उसे एक हजार वश्चन के लिए बंबी बनाकर अताकुन में डाल दिया जाएगा मनिश्वर को उसी अधेन की बगीचे में परमिश्वर ने बनाया है इसलिए मैं कहारा हूँ उसकी कोई क्या कहते हैं इसकरूप की कोई सीमा नहीं है कोई जगा सीमित नहीं है हर जगा पर वो जा सकता है कोई भी समय पर जा सकता है किसी से भी वो बाते कर सकता है किसी को भी बर्मा सकता है किसी को भी अपने वश में कर सकता है उसके बास मौका है लेकिन परमिश्वर क्या करते हैं? परमिश्वर ने अपने ही जबानों से अपने ही शब्दों से मनश को सचेत किया है चेतावनी दिया है तुमारा जो रूप बना गया है तुमारा जो स्वरूप बना गया है तुमारी जो अस्तित्व बनाई गई है ये अस्तित्व ये स्वरूप अगर शब्दों को शब्दों की और किस तरह के शब्दों के और तुम कान लगाते हो उस तरह से वो जुक जाएगा अगर तुम अच्छे शब्दों के और कान लगाते हो तुमारा ये जो अस्तित्व है तुमारा ये जो जीवन है वो अच्छाई के और जुकेगी अगर तुम अपने कानों को बुरे शब्दों के और लगाते हो तो तुम बुराई के और जुक जाओगे इसी बात को परमेश्वन ने समझाया था कि यहाँ पर एक पेड है जिसका फल तुम खाओगे निश्चे तुमें भले बुरी की ज्यान मिल जाएगी परमेश्वन उनसे कहा तुम जुक जाओगे किस तरफ बुरी ज्यान के और जुक जाओगे तो कोई भी सोच हमारी जीवन हमारी अस्ते तो उसी पर खड़ी हुई है जो हमारे कान सुनते हैं हमारी आँखे जो देखती हैं इसलिए प्रवीश्य मसी भी हमेशा कहता है जिनके कान हो वो सुन ले हमारे जीवन उससे बनता है जो हमारे कान सुनते हैं हमारे जीवन उससे बनता है जो हमारे आँखे देखती हैं कान हर एक चीज़ को चाता है आँखे भी हर एक चीज़ को चाती है लेकिन मनाने का काम मन का होता है उस मन को स्थिर करना है उस मन को मनाना होता है यही परमेश्वर ने कहा तुम्हारा जो रूप बनाए गया है उस रूप में तुम्हारे कान और तुम्हारी आँखे किसी चीज़ की लालसा करेंगे परन तो तुम्हारा मन तुम्हें मनाएगा और तुम्हें उसकी और जुकना है परन तो क्या हो गया बरी बातों के और जुक कर परमेश्वर के विरोध में जुक कर परमेश्वर की खिलाफ में जाने के बाद मरश बिगर चुका है पापी हो चुका है पाप में पर चुका है इसलिए परमेश्वन उस समय कहा था क्योंकि तू आज पाप भी हो चुका है पाप में भर चुका है तेरे भीतर पाप प्रविश कर चुका है तो अधेन की बगीचह में नहीं रहेगा जीवन का व्रिक्षत तेरे सामने से दूर हो जाएगा गौर कीज़े यहाँ पर यह दूसरी बार हुआ है पहली बार कहा हुआ है पहली बार जीवन से अनंत जीवन से यही करोव जिसे हम शेतान के रुप में जानते हैं वो स्वर्ग से उतारा गया है उसे गिराये गया गया ह इसका मतलब है कि परमेश्वर ने अनंत जीवन से उसे दूर कर दिया है क्यों दूर कर दिया क्योंकि उसने पाप किया है उसने गलती किया उसने अपराद किया है और उसने क्षमा नहीं मांगा है वो नीचे गिरा गिया गिया उसे जब नीचे गिरा दियेगे उसके बाद में स्वर्ग सा एक और धर्ती के पर जीवन को परमेश्वन ने बनाया जिसे अदेन की भगीचे के रुप हम लोग जानते हैं परमेश्वन ने कहा यहाँ पर मृत्यू नहीं है जब तक तुम मृत्यू को मोका नहीं दोगे तब तक मृत्यू प्रवेश्ण नहीं कर सकता फिर से सुनी इन बातों को जिस दिन तुम इस फल को काओगे मर चाओगे कि मतलब है जब तक तुम अपने मन को मना कर तुम रोक सकते हो जितने समय तक तुम इस रोक पाते हो उतने समय तक मृत्यू तुमारे पास नहीं आएगी जिस दिन तुम जुक गए हो उस दिन मृत्य तुमारे भीतर प्रवेश करेगी पाप के परिणाम के रोप में पाप के वेतन के रोप में और मनिश ने वही काम किया उसी काम का परिणाम था कि वह पाप में गिर गिया है पापी हो गिया है अभी वही पर वही करूप था जो शेतान बनकर वहाँ पर बैटा हुआ है उससे जब स्वर्ग से नीचे फैका गया गलती करने पर क्या परमेश्वर पक्षिपात को दिखा कर मनिश को आदम को हवा को उसी बगीचे में रखेंगे या फिर परमेश्वर निश पक्षिपात को दिखा कर जिस तरह का सलूप करूप के साथ में किया था उसी तरह का सजा मनिश को भी देता है अगर परमेश्वर ने मनिश के प्रतिस प्रकार के सजा को नहीं दिखाया तो परमेश्वर पक्षिपाती हो जाते हैं वो परमेश्वर की जगा पर नहीं बैठ सकते हैं इसलिए परमेश्वर ने मनश्य को भी अधेन की बगीचे से बाहर निकाल दिया है अधेन की बगीचे से बाहर जाते समय आदम और हवा ने कम से कम एक बाहर सौरी नहीं बोला है परमेश्वर को क्षमा नहीं मांगा है एक दूसरे के पुरने ने दोश लगाया है लेकिन परमेश्वर से क्षमा करने की बात उन्हों नहीं किया है तो परमेश्वर उन्हें बाहर कर दिया योगिन ना बने और जब तक शमा मांगने के लिए वो लोग अपने आपको तयार न करे तब तक मैं वोने बीतर नहीं स्विकार हूँगा इसलिए परमेश्वर ने और करूगों को लेकर आया जिनके हाप में जलतीवी मशालों की समान तलवारे दी गई है वे लोग वहाँ पर फार्ट की पास खड़ें अभी आदम हवा भीतर प्रवेश नहीं कर सकते अब वही वो संसार में रह गए है मनिश जिस संसार में शैतान रहता है जिस संसार में शैतान रहता उसी संसार में मनिश को रहना पढ़ रहा है परमेश्वर ने कहा उससे आने मत दो उससे अंदर आने मत दो लेकिन मनश ने उससे स्वागत कर दिया है जब स्वागत कर दिया तो परमेश्वर ने भी उनको छोड़ दिया है कहा है अभी तुम संगी साती बन चुके हो अब तुम सात में चलो लेकिन परमेश्व पूरी तरह से उन्हें ठुकरा नहीं दिये हैं उन्हें मौका दिये हैं वे जब भी पुकारते थे परमेश्वर उनसे मिलने के लिए आते थे परमेश्वर उनके संतान पुकारने के बाद उनके संतान को भी सुनकर आये हैं उसके बाद अभी तक परमेशों पुकार सुनकर इश्र ने कहा था जब भी दो या तीन मुझे पुकारे मैं आ जाओ गाए आते परमेश्वर आते हैं इतना सब कहने का अर्थ यह है जो करूब एक समय पर परमेश्वर के स्वर्ग में परमेश्वर के पवित्र परवत की उपर निवास किया करता था वो जब बिगड गया है पाप कर चुका है पाप में पढ़ गया है वहां से उसे जब नीचे गिराए गया नीचे से गिराने के बाद में उसे अभी भी जगा है अभी भी समय है उसको जिस सरह से मनश्य हम लोग को परमेश्वर ने समय दिया है वैसे उसको भी समय दिया है और हर चीज समय के अनुसार होता है कोई ऐसा चीज नहीं जो बिना समय में परमेश्वर कारी को करते हैं हम इनी को देखा है अताकुन में डाले जाते हैं कब डाले जाते हैं जब संत लोग घरती के पराते हैं संत लोग घरती के पराते हैं इनका काम है भर्मानी का काम इस करूप का काम है भर्मानिक काम वो अपने आप में दुस्ट हो गया है वो अपने आप में खराब हो चुका है वो अपने आप में विगड चुका है जो स्थान को वो खो गया था वो नहीं चाहता कि कोई और उस स्थान को प्राप्त करें स्वर्ग का स्थान उसने खो लिया था इसलिए वो चाहता है कि हम जो स्वर्ग के स्थान स्वर्ग के योगी जिसे परमेश्वने में बनाया है हमें भी स्वर्ग जाने से रोके इसी एक काम में वो बैटा हुआ है अगर मेरा ना हुआ तो मैं तेरा भी नहीं होने दूँगा एक ही उद्देश उसका है इसलिए मनश्यों को स्वर्ग जाने से रोपता है फिर भी परमेश्वर ने अधेन की बगीचे से इने बाहर करते समय कहा तो वाले के परिश्कार को मैं भेजूँगा परिश्कार इसलिए मनश्यों के रूप में 2000 साल पहले यहां पर है और इसलिए मनश्यों आने के बाद सभी लोगों को जिस तरह से अधेन की बगीचे में परमेश्वर ने आदम हवा को सचेत किया था वैसे हमें भी सचेत करते हैं इश्यमस्य की वानी है इश्यमस्य की सिक्षा है उनका उपदेश है कि हम बुराय से मूँ फेर ले और परमेश्वर की राव पर चले परमेश्वर की आग्यों में चले पवित्रता की योर चले पवित्र राव मर खड़े ओचाए ताकि हम परमेश्वर के स्वर के काबिल बन हमें काबिल बनना है स्वर्ग के योग बनना है हमें जब तक हम काबल नहीं बनेंगे तब तक हमें नहीं लेकर चाहेंगे अगर ऐसा होता आदम और हुआ खड़े होकर कहते हैं परमेश्वर ऐसी कौन सी काबियत इनके अंदर है कि आपने इनको स्वर्ग में जाने का प्रभेश दिया है परमेश्वर निस्पक्षपात निस्पक्षी है परमेश्वर को कोई पक्षपात नहीं है परमेश्वर एक पक्षपात नहीं है इसलिए परमेश्वर ने किसी के साथ भी किसी के साथ भी पक्षपाति का कभी कोई फैसला नहीं सुनाया है हम देखते हैं यहाँ पर उसके बाद में बाकी सारे कबर खोले जाते हैं पहले पुंद्धान के बाद में जितने भी लोगे उन सारे कबरों को खोला जाता है और वे सब भी आका परमेश्वर के सियासन के सामने खड़े होंगे हर एक विक्ति को परमेश्वर मुका देंगे वहाँ पर अपनी अपनी सफाई देने का लेकिन धन्य वेलों के जुलों पहली पुन्रधान में रुवेश कर चुके हैं इश्य मसी बहुत जल्द बादलों के पर आएंगे बादलों के पर आने के बाद इश्य मसी अपनी कलीसय को अपने साथ में लिकर जाएंगे साथ वर्षों की हमारी संगती कलीसय की प्रभु के साथ में बादलों के पर होगी एक उत्सव जैसा एक बड़ी सी जेवलार में हम लोग रहेंगे मेमले की विवाहा और मेमले की विवाह की जो बोच है वो उसमें सबी लोग शामिल होंगे उसके बाद परमेश्व फिर से एक बाद हम सब को धर दिक के बर बेज़ेंगे उत्पति की किताब में हमने जिस सरा से 800 वर्षों की जीवन 900 वर्षों की जीवन को देखा है लग बग 30 कम 23 कम 1000 वर्षों की जीवन हमने देखा है उससे पूरा होना है वो कौम पुरा करेंगे, संत लोग पुरा करेंगे उसके बाद ही हम लोग अनंत काल में प्रवेश करेंगे हम अनंत काल में अभी प्रवेश नहीं करेंगे हमें अनंत जीवन का वादा दिया प्रभु ने इसका मतलब यह है कि हम यहां से यहां आगे बढ़ेंगे जो कलीसिया बादलों के पर उठाई गई है जिसने इश्यमसी को उधार करता मान लिया है प्रभु का वच्छन क्या कहता है परमेश्वन अपने इकलोते पुतर इश्यमसी को दे दिया जो कई विश्वास करेगा वो नाशनियों को परन्तु अनंत जीवन पाएगा यह अंतिम बात है अनंत जीवन पाने का अंतिम बात है लेकिन आरब कब हो गया है जिस दिन हमने इश्यमसी को गरहन किया है जिस दिनम निश्य मस्य को ग्रहन किया मानने देख बात कि आपको किसी ने भवश्वानी किया है कि आप पलाना देश के राजा बनेंगे राजा तो अंतिमस्तान है लेकिन राजा बनने से पहले आपको कई स्तरों से आपको होकर घुसरना पड़ेगा आपको जीवन की कई सारे जगाउं से होकर आपको चलना पड़ेगा आपका एक बच्पन होगा आपकी किश्वरवस्ता होगी आपकी जवानी होगी आपकी पढ़ाय होगी आपकी सिक्षा तालिम होगी उसके बाद में कुछ अनुभो होगा उसके बाद अग्जय करा स्यास में बैठेंगे कुछ आप अनुभों को प्राफ्ट करने के बाद अनंत जीवन भी वैसे ही है जैसा राजा की भविश्वानी है हमें परमेश्वर ने अनंत जीवन का वादा किया है लेकिन अनंत जीवन पाने से पहले कुछ और स्तरों से हमको जाना है पहला स्तर क्या है पहला स्तर यह है कि प्रवीश्वर जीवन को जिस दिन में उधार करता मानले उस दिन अनंत जीवन का प्रतिग्या और उसका मोहर हम पर लग गया है इसमें कोई संदे नहीं है परमिश्वन ने हमें अनंती जीवन का टिकेट दे दिया है इसमें कोई संदे नहीं है उसके साथ में में क्या करना है प्रभीश्यमसी के बादरों के आगमन के समय तक या हम इस धर्ती को छोड़ कर जाने के समय तक अपने आपको इस योग के इस सकाबिल और अपने आपको धर्मी पवित्र टहरा कर हमारे उमर बार उस जीवन को विताना है उसके बाद क्या होगा? उसके बाद जो होगा इश्य मसी बादलों के पर आएंगे कली से यहां से उठाए जाएगे बादलों के पर बादलों के पर साथ वर्षण के लिए रहेंगे साथ वर्षण के बाद में हम वापस धर्ति के पर आएंगे हम वापस धर्ति के पर आएंगे धर्ति के पर आने के बाद हम एक हजार वर्षण को यहां पर पूरा करेंगे एक हजार वर्षण का जो जीवन होगा सुक्धायक जीवन होगा आनंदायक जीवन होगा आशिश्मान जीवन होगा इसमें उठेंगे गिरेंगे खड़ेंगे यह सब भी होगा लेकिन हवारा प्रभू हवारे साथ में राज्च करेगा इसका मतलब है अन्याय, धोका, हेमसा यह सब खत्म हो जाएंगे भ्रभू एक खूपसूरत से एक सुन्दर सा आशिश्मान जीवन हमें प्रधान करेंगे यहाँ पर और संत लोग वियाएंगे उनके साथ में मिलकर राज्च करेंगे धर्ती के पर बाकी लोग रहेंगे धर्ती के पर बाकी लोग रहेंगे संत लोग सभी राजा बनकर बैटे तो प्रजा कौन है और मेश्वर के बच्चन को थोड़ा और गौर करते देखिए आप शॉटकट में एक शब्द को पकड़ कर इसी को यही लास्ट पकड़ कर मत बैटिएगा अनंत जीवन प्राप्त करेंगे अनंत जीवन में जाने से पहले यह जीवन यह जो जीवन अभी वर्तमान की जीवन है इसे पूरा करना है इसे पूरा करना है इस वर्तमान की जीवन को उस अनंत जीवन के योग्य बनाना है तभी ये जीवान प्रभु के आगमन में बादलों के पर उठाए जाएगा अर उसके बाद वहाँ से फिर धर्ति के पर राज करने के लिए हमें आना है आज हम धर्ति को देख रहे हैं किस हला से जा रही है किस हाला से कोई आश्चा नजर नहीं आ रही है किसी प्रकार की आशा कहीं पर नजर नहीं आ रही है जहां देखो वहाँ पर निराशा ही निराशा नजर आती है प्रभू को आना अवश्य है प्रभू के भक्तों को आना अवश्य है संतों को राज्य करना अवश्य है सिहां सुनों के बाद प्रभु के लोगों को बैठना अवश्य है इसलिए धर्ती भी क्या कर रही है धर्ती भी बड़ी बेसबरी से इंतजार कर रही है ये सारी सुर्ष्ठी बेसबरी से इंतजार कर रही है किसके लिए प्रभु के संतों की आगमन के लिए परमेश्वर के भक्तों की आगमन के लिए यह स्रिष्टी इंतजार कम रही है कवाएंगे प्रभु के लोग, कवाएंगे प्रभु के लोग आप जानते हैं प्रभु के लोग जब इस संसार में थे अर्थात अदेन की बगीच्छा जब परमेश्वर के संतान के रूप में जब तक आदम था, तब तक इस धर्ती का सुरूप अलग था जब परमेश्वर के संतान के सुरूप से आदम घिर कर दूसरे सुरूप में छला गया धर्ती का सुरूप बदल गया, स्रेश्टी का सुरूप बदल गया है वापस अपनी स्थिती में पहुंचना चाहता है मनिश भी वापस अपनी स्थिती में पहुंचना चाहता है कौन से स्थिती अविनाशी स्थिती में पहुंचना है विनाशी स्थिती से अविनाशी स्थिती में पहुंचना है में कि अमिनाशी सितिम अगर पहुंचना तो इतनी बड़ी प्रक्रिया से हमको उकर चलना पड़ेगा संतों के लिए सारी स्रुष्टी इंतजार कर रही है जो संतों लोग हम से पहले वहांपर पहुंच गये हैं जिनकी आप मौंगो यहों ना दिकाता है कि परमेश्वर की वेदी के नीचे वे लोगों की आप में जब प्रभू के लिए वद किया गया प्रभू के वद किया गया है वे पुकार का कहरे के प्रभू और कितना देर और कितना देर वे भी हमारे इंतजार कर रहे हैं वे हमारे इंतजार कर रहे हैं जो कबर में सोईवे लोग हैं वे भी इंतजार कर रहे हैं प्रभू कब खुलेंगे कबर क्योंकि प्रभुन ने कहा है सारे कबर खोल जाएंगे हम अच्छन में देखते हैं जब इश्य मसी बादलों के उपर आएंगे कबरे खोली जाएंगी और वे हम से पहले जो प्रभुन में सो गेते हैं वे लो हम से पहले उठाए जाएंगे वे भी इंतजार कर रहे हैं सारी धर्त इंतजार कर रही है हम इश्य के आने के इंतजार कर रहे है सुरस्ती परमेश्वर के संतों के इंतजार कर रही है जो स्वर्ग में अभी जाकर बैटे हुए है परमेश्वर के वेदी के सामने जो आत्मा है वे हमारी इंदजार कर रही है और ये सारी सुष्टी हम सब की फिर से अंतिम इंदजार करेगी एक हजार वर्ष हम सब लोग यहां पर होंगे एक हजार वर्षों की हमारी जीवन होगी जिसमें तंदुरुस्ती होगी, जिसमें बरकत होगी जिसमें आशेशी आशेशी होंगी क्यों? क्योंकि हमारा प्रभु परमेश्वर हमारे साथ में राज़ करता है इश्व मुस्री के सलीव के जाने से बहले इश्व सलीव के पर जाने से बहले छेलों ने पूछा था प्रभु राज कब करेंगे आकर? कब करेंगे आप कहा है आजाएंगे लेकिने सवे प्रभुष पिता परमेश्वन अपने आधीन में रखा बाकिये सब को होना अवश्य है एक हजार वश्य सुनेहरे वश्यंका एक सुनेहरे जीवन हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं बहुत खुब सुरत सा जिन्दगी हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं हर मनुष हस्तावा दिखाई पड़ेगा आज हर मनुष धर में बैटा हुआ है अज हर मनुष घबरार में बैटा हुआ है आज जहां देखो वहाँ पर जिसके चेहरे पर दिखो उसके चेहरे पर उदासी भाई चाया हुआ है परमेश्व ने मरश को ऐसा नहीं बनाया था परमेश्व ने मरश को हसता हुआ खिलता हुआ परमेश्व ने अपने सोरू पर समानता में बनाया था ये दुख मिट जाना है ये संकते हड़ जाना है एकलेश मुसिवते हड़ जाना है ये सारी विपत्य दूर होना है मृत्य को हटना है और मेश्वर के वच्छनों में देखते हैं कलबा की चीज़ों को मैं ध्यान कराऊंगा समुद्र ने अपने लोग को दे दिया तेरा वच्छन समुद्र ने उन मरेवगों को जोनमेते दे दिया मृत्य ने दे दिया अधलोप ने भी दे दिया इसको दे दिया जो मरेवगों को रिटन कर दिया बृत्यकों की पुरुद्धान का मतला बे इनको रिटन करना पड़ेगा जितने लोगों ने जिस जिस रीति से मृत्यों के रोप में आकर इनको लिया है उन सभी को वापस करना पड़ेगा वापस करने के बद क्या हो रहा है इन सब को ले जाकर अतकुंड में डाल रहे इन सब को ले जाकर अतकुंड में 14 वच्छ देखते है बृत्य और अधुलोग भी आपके जील में डालेगे उनको भी आपके जील में डाल दिया कौन कौन चलेगे यहां पर एक वो पुराना शैतान एक पुराना जगर पुराना सांप इबलिस शैतान जिनने वास्त में परमेश्वर ने करोब बनाया था स्वर्ग दूद के रुब में बनाया था परमेश्वर किसी के पक्षबात नहीं करते हैं चाब वो कितना भी कीमती क्यों ना हो हम सबसे एक कीमती हम सबसे एक कीमती था यह खरूब जिसको परमेश्वर कल अता कुण में डालने जा रहे है इस रिष्टी के अंदर अगर सबसे कोई मुल्यवान था वक्त तब अब अरागे भी वो एक ही करोब है जो शैतान के रुपे बदल चुका है परमेश्वर कितने भी मुल्यवान क्यों ना हो अगर उनके वच्छन के आधार पर नहीं चलेंगे उनके साथ पक्षबात नहीं करेंगे उन्हें बच्छाने के लिए उनको ही नहीं सबसे छोटे से छोटे इसलिए वच्छन में सुनते है छोटे से छोटे को भी परमेश्वर बच्छाने के लिए आते हैं वास्ते में परमिश्वर के सामने कोई छोटा कोई बड़ा नहीं है परंदू छोटे से छोटे भी जिने हम लोग बानते हैं उन के लिए प्रभू उधार का मार्ग को खोले हैं इसका भी सामने उधार का मार्ग है जुटता नहीं है किसी के सामने हंकारी घमंडी किसी के सामने जुटता नहीं है अगर वो जुक गया उसका उद्धार हो गया है अज कितने ही लोग अपनी हंकार में उद्धार को ठुकरा कर जाते हैं कितने ही लोग हैं प्रभु को मानते हैं प्रभु को जानते हैं लेकर उनको मानते नहीं है क्योंकि हंकार रोक देती है, घमंड रोक देती है, संसार की लांशाय अभी लांशाय रोक देती है परमेश्वर के संद्गोनों के लिए सारे स्वस्ट इंतजार कर रही है और हम प्रभीशमस्दी के बादलों के आगमन के लिए इंतजार कर रहे हैं अताखुंड परमेश्वर ने किसी के लिए नहीं बनाया था किसी के लिए नहीं बनाया परमेश्वर नहीं चाहते थे कि अताखुंड को बनाया लेकिन जिस दिन वो करोब बिगड़ चुका उस दिन परमेश्वर को अताखुंड बनारा पना और उसके साथ में जो जो भी चलते हैं और सबी को उसी आथापुन में डाल दिया जाएगा मनिश को परमेश्वन न यहाँ पर इस तरह का जीवन दिया है जिस सोच को तुम अपनाते हो जिस सोच को तुम मान कर चलते हो उसी दिशा में उसी और तुमारी जिन्दगी चुक जाती है तुमारे कान कैसी बातों को सुनती है कैसी बातों को मानने के लिए तुमारा मालिक इच्छा रखता है कैसी चीजों को देखने के लिए आपके आखे तरसती है कैसे सिक्षा को पाने के लिए आपके कांग दरसते है प्रभी शमस्य कहते हैं फिर से एक बार फरीसियों की खमीर से दूर रहना क्यों कहा थोड़ा सा खमीर तुमारे सारी आटक को बिगाड़ देगा इसलिए प्रभु कहते हैं चितने लोग भी वचल को सुन रहे हैं अपने कांदो प्रभु की और कांदो परमेश्वर आपसे बेहत प्रेम करते हैं परमेश्वर कल भी करते दियास भी कर रहे आगे भी करते रहेंगे लेकिन परमेश्वर का प्रेम का पातर वही होगा उसका प्राप्ति उसी को मिलेगा जो उसकी और अपने काम को देगा जो उसकी और अपने मन को देगा जो अपना जीवन उसके और जिकाने के लिए अप्छा को रखता है उसी को परमेश्वार अपना प्रेम का पात्र बनाएंगे प्रभु का प्यार सभी के उपर है सभी के उपर है लेकिन कौन अलभो करते है कौन प्राप्त करते है उसे कौन स्विकार करने के लिए सिर्द है प्रभी श्रमों से ही बहुत जज़वाने वाले है अपना प्रेम के सुर्व अभीद्ध दिखा रहे हैं प्रभु के वच्छन को यहां वखर से समात्ग करेंगे परमेश्वर की कलीन से परमेश्वर के लिए संतकवरों के लिए सारी सुस्री इंतजार कर रहे हैं हम परमेश्वर मेंसे की आगman के बढ़ी हैं हमारी आशा है हमारी इच्छा है और प्रभु की वच्छन प्रतिग्या इस प्रकार से कि प्रमेश्वन ने हम से प्रतिग्या किया है कि वे अनंत जीवन को हमें प्रधान करेंगे हमारी अनंत जीवन की और हमारी दीशा बढ़ रही है हमारा लक्ष है, हमारा एक मात रुद्देश रख कर हम सब लोग खृस्ती जीओं को यहां पर विता रहे हैं प्रभग के आगवन बहुत जल्द संभावने वाली है हम विश्वास करते हैं कि और आपके लिए दुआ भी करते हैं हम सब लोग इश्व के बादों के आगवन में एक दुसरे को दीख पाएं अपने सिरु को जुकाते हैं आँखों को बहुत का प्रभग की और देख कर एक मिंट प्रादना करेंगे सरवश एक्तिमान परमेश्वर फिर से एक बाद धनिवाद करते हैं स्तुति प्रशंसा महिमा गौरव आदर के साथ में आपके शरण में आते हैं द्यावद बिरस्वत समय के लिए धनिवाद आपके प्रभजे महिमा में हमें चलाएं इसके लिए धनिवाद अशिश्मान वच्छनों से प्रभव आपने हमसे बाते की हैं एक और बाशुक्रिय दा करते हैं आपकी आदर समान महिमा गौरा करते हुए अपने आपको दीन और नबर करते हैं आपके पुत्र के आगवन के लिए में सिद्ध कर दीजिए स्वर्गराच के योगी प्रवेक जीवान हम लोग भी तास सके ऐसे कामले प्रवज़ हमारी भीतर प्रवदान करें और हम में से पर्मेश्व और कोई भी इस ऐन्सार में छुडाया ना जाए पर रंत प्रवज़े आपके साथ मोई स्राजपा प्रवेश करना का भागगयां और किसी को प्रवज़ करने के लिए दुआ करते हैं आपकी पुदर की आगमन में देरी होगी कलशाम के इस प्रकार से मिल कर सुती प्रशम सारा दिना करने के सुभागी ब्रुदान कीजिए अगर ऐसा ना हुआ आपकी पुदर के इस पाहतन पुरजी और सागमन में सुराज्च्पован में करने के लिए दुआ करते हुए हमारे सारी प्राथनों को प्रभुजा अपने सुन कर हमें दियोतरों के रिक और धन्यवात करते हैं हमारे उधार करते हैं प्रभीश मुस्यी के नाम से इस प्राथनों को मांगते हैं सुन और कबल कर विताओं आमेन आमेन आमेन